Hello friends, welcome to maths with PK. मेरा नाम प्रदीप कुमार जांगिड़ है और इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं chapter 9 Rajasthan board RBSE class 11 maths का। चैप्टर 9 हमारा है लॉगरिथम लघुगणक। वैसे तो हमने पिछले वीडियो में इसको स्टार्ट कर दिया था क्योंकि हमने थ्योरी का वीडियो देख लिया है। पिछले वीडियो में साढ़े तीन घंटे का वो वीडियो था और वो आप लोगों ने देख लिया होगा। तो सारा जो कंसेप्ट है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मैंने करवाए थे, लॉज वगैरह, सिस्टम वगैरह सब कुछ मैंने वहाँ पर क्लियर कर दिया है। तो थ्योरी का तो वो वीडियो कंप्लीट हो चुका है और इस वीडियो में हम exercise 9.1 का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करके आप नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन लेते रहना। पिछले वीडियोस आप लोगों ने नहीं देखे तो ऊपर के निशान पर क्लिक करके आप पिछले वीडियो जरूर देख लें ताकि आपके डाउट्स जो हैं वो सारे क्लियर हो जाएं। उसके बाद में आप आगे बढ़ें और व्हाट्सएप पे आप मुझसे चैट कर सकते हैं eight one one two two eight two nine six seven, ये मेरे व्हाट्सअप नंबर है, इक्यासी बारह अट्ठाईस उनतीस सड़सठ। ध्यान रखिए व्हाट्सअप पे कॉल ना करें और इन नंबरों पे कॉल ना करें। आप लोग आप मुझसे व्हाट्सअप पे कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना है तो कोई भी डाउट हो, क्वेश्चन हो तो वो आप मुझसे व्हाट्सअप पे भेज सकते हैं। और व्हाट्सअप नंबर का वीडियो का लिंक भी यहाँ पर मैंने इसलिए मैं यहाँ पर दे रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर मैंने कुछ ऐसी बात बताई है जो आप लोगों को जाननी ज़रूरी है कि कॉल क्यों ना करें। क्लियर है। और टेलीग्राम पे आप, टेलीग्राम ऐप तो आप सभी, सभी ने अपलोड कर रखी होगी, नहीं कर रखी है तो टेलीग्राम ऐप को अपलोड करें। और maths with PK ग्रुप और चैनल बने हुए हैं तो दोनों से जुड़ जाइए। Maths with PK ग्रुप और चैनल दोनों से जुड़ जाइए, वहाँ पर आप लोगों के लिए नोट्स वगैरह मैं अवेलेबल करवाता रहता हूँ। तो इतना काम आप लोगों को करना है, क्लियर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सॉल्यूशन देखते हैं। Let's start. देखिए क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 6 तक हमें क्या करना है, निम्नलिखित को लघुगणक के रूप में लिखिए। Write the following in logarithmic form. तो यहाँ पर हमें लघुगणक के रूप लॉगरिथम फॉर्म में हमें इसको लिखना है क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 6 तक जितने भी क्वेश्चन है उन सभी को। तो हमारे पास में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए क्या है, 2 की पावर 6 बराबर 64। इसको हमें लॉगरिथम फॉर्म में लिखना है तो हमें पता है ये हमारे पास में 2 की पावर 6 जो है वो क्या है, वो घातांक के रूप है, इंडेक्स फॉर्म है। और इंडेक्स फॉर्म को हम लॉगरिथम फॉर्म में लिखेंगे तो यहाँ पर जो इंडेक्स है, घातांक है, घात है, पावर है, उसका बेस क्या है, 2 है। तो लॉग में बेस 2 ही रहेगा, तो लॉग बेस 2 रहेगा। और घातांक के रूप में जो इक्वल में वैल्यू होती है वो लॉग के साथ में आती है, उसी की वैल्यू हम निकालते हैं लॉग में। और जो घातांक होती है, घात होती है, पावर होती है, इंडेक्स होती है, वो इक्वल में आती है लॉग में, तो ये इक्वल में आएगी। ये मैंने आप लोगों को कंसेप्ट में बताया था। तो ये हमारे पास में वैल्यू आएगी। और इसी तरह से हम सभी जो क्वेश्चन 1 से लेकर 6 तक हैं उन सभी में ऐसा ही काम करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसका लघुगणकीय रूप क्या हो जाएगा, लॉग हमारे पास में बेस है 10 और इक्वल में 10,000, तो 10,000 इक्वल्स टू 4 होगा, जो घात है वो इक्वल में आएगी। इसी तरह से हम क्वेश्चन नंबर 3 में करेंगे तो यहाँ पर लॉग और बेस रहेगा यहाँ पर 2, क्योंकि पावर जो है उसका बेस हमें देखना है, यहाँ पर तो पावर है नहीं, तो पावर 10 है, उसका बेस यहाँ पर 2 है, तो लॉग 2 बेस और हमें 1024 की वैल्यू यहाँ पर हम निकालेंगे तो वो वैल्यू आएगी 10। क्लियर है। घातांक जो है वो यहाँ पर इक्वल में आता है लॉग में, ये ध्यान रखिए, और बेस जो है वो दोनों में सेम रहता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 4 में देखिए क्या होगा, लॉग माइनस टू यहाँ पर पावर है और उसके नीचे बेस क्या है, टू फाइव बेस है, तो फाइव यहाँ पर बेस आएगा, वन अपॉइंट ट्वेंटी फाइव आएगा लॉग के साथ में, इक्वल में आएगा माइनस टू। ये हमारे पास में हो गया लॉगरिथम फॉर्म, लघुगणकीय रूप। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव में देखिए लॉग बेस हमारे पास में है टेन, तो टेन बेस और जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन इसके बराबर होगा माइनस थ्री। लघुगणकीय रूप को हम घातांक के रूप में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए इसी तरह से हम करेंगे लॉग और फोर हमारे पास में बेस रहेगा, फोर बेस एट बराबर थ्री अपॉन टू। ये हो गए हमारे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर सिक्स तक का सॉल्यूशन। उसके बाद में हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से ट्वेल्व जो क्वेश्चन है उनमें हमें क्या करना है, देखिए निम्नलिखित को घातांक के रूप में लिखिए, write the following in index form. Question number seven to twelve, तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए ये लॉगरिथम फॉर्म में हमें दिए हुए सारे के सारे क्वेश्चन, उन्हें हमें घातांक के रूप में इंडेक्स फॉर्म में हमें लिखना है। तो यहाँ पर इंडेक्स फॉर्म में लिखेंगे तो फाइव हमारे पास में बेस है, इक्वल में जो वैल्यू होती है लॉग में वो पावर होती है, तो फाइव की पावर टू आएगी और इक्वल क्या आएगा ट्वेंटी फाइव। और इसी तरह से क्वेश्चन नंबर एट में होगा तो यहाँ पर देखिए थ्री की पावर थ्री हमारे पास बेस है, थ्री की पावर क्या बनेगी, जो इक्वल वैल्यू है वो पावर बनेगी और इक्वल क्या आएगा सेवन टू नाइन। इसी तरह से आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए टेन है तो टेन की पावर यहाँ पर बनेगी माइनस थ्री और इक्वल में जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन। इसी तरह से हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन में, तो यहाँ पर बेस हमारे पास में टेन है लॉग का, तो टेन बेस रहेगा घातांक में भी और इक्वल में जो वैल्यू है वो घातांक होती है, तो टेन की पावर माइनस वन बराबर और ये वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट वन। क्लियर है? दो चीज़ें याद है तो तीसरी अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगी, क्योंकि तीन ही तो स्थान हमें यहाँ पर क्लियर करने हैं, वन टू थ्री, तीन ही तो स्थान है। अब देखिए बेस हमारे पास में थ्री है तो ये थ्री बेस हो गया, पावर जाएगी जो इक्वल वैल्यू है लॉग में वो पावर होती है और इक्वल में यहाँ पर क्या आएगा वन अपॉइंट ट्वेंटी सेवन। इसी तरह से लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन से लेकर ट्वेल्व में, तो यहाँ पर देखिए घातांक के रूप में रूट टू जो होगा वो क्या होगा, बेस होगा, उसकी पावर यहाँ पर आएगी चार और इक्वल में क्या आएगा फोर। जो इक्वल में फोर है लॉग में वो तो पावर बनेगी और यहाँ पर वैसे दोनों ही फोर है। अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए क्या कह रहा है, यदि लॉग एटीन बेस है और एक्स की वैल्यू हमें दी हुई है थ्री अपॉइंट टू हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। If log eighty one x equals to three upon two then find the value of x. तो कैसे निकालेंगे ये वैल्यू, प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए log eighty one base x equals to three by two, हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, इसको हम घातांक के रूप में कन्वर्ट करेंगे। एटी वन बेस है और इक्वल में जो वैल्यू है लॉग में वो पावर में आएगी, तो एटी वन की पावर बनेगी थ्री अपॉन टू और इक्वल में क्या आएगा एक्स आएगा।
और यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में। तो x बराबर क्या आएगा, देखिए 81 होता है नाइन का स्क्वायर, तो नाइन का स्क्वायर उसकी पावर थ्री अपॉइंट टू, तो x बराबर यहाँ पर हो गया, दोनों पावर जो वो नाइन की है तो दोनों मल्टीप्लाई होंगी, दोनों पावर मल्टीप्लाई होंगी तो टू से अपॉन में टू जो है वो कैंसिल हो जाएगा और नाइन की पावर थ्री आएगी। नाइन की पावर थ्री का मतलब है नाइन को तीन बार मल्टीप्लाई करना, और ये वैल्यू नहीं पता आप लोगों को तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो nine into nine into nine, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी नेम में हो गए सात सौ उनतीस, सेवन टू नाइन। तो ये हमारे पास में आंसर होगा एक्स का। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, यदि लॉग बेस हमारे पास में वन ट्वेंटी फाइव पी बराबर वन अपॉन सिक्स हो तो पी का मान ज्ञात कीजिए। बिल्कुल वैसे ही if log base one twenty five p equals to one upon six then find the value of p. तो log one twenty five p equals to one upon six, यहाँ से हम इसको घातांक के रूप में इंडेक्स फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। बेस हमारे पास में वन ट्वेंटी फाइव रहेगा, इक्वल में जो वैल्यू है लॉग में वो पावर बनेगी, तो वन अपॉन सिक्स पावर बन गई और यहाँ पर इक्वल में क्या आएगा, पी आएगा। तो पी की वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगी, पी बराबर हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव की पावर वन अपॉन सिक्स, और यहाँ से हम वैल्यू निकालेंगे तो हमें पता है वन ट्वेंटी फाइव क्या होता है, five into five into five, पचम पच्चीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यही होता है। और यहाँ पर हम एक साथ लिख सकते हैं कि पाँच की पावर तीन बनेगी, तो पाँच की पावर तीन ही लिख लेते हैं इसको। तो ये हो गया फाइव की पावर थ्री और हमारे पास में पावर पहले से वन अपॉन सिक्स है। अब इन दोनों को पावर को मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों पाँच की पावर है तो three into one upon six काटेंगे तो यहाँ पर आएगा टू, तो पी बराबर आएगा फाइव की power one upon two. One upon two power का मतलब क्या है, रूट बनेगा, तो रूट फाइव, ये हमारे पास पी की वैल्यू हो गई। क्लियर है। उसके बाद में बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, यदि लॉग बेस फोर एम बराबर वन पॉइंट फाइव हो तो एम का मान ज्ञात कीजिए। If log base four m equals to one point five then find the value of m. तो यहाँ पर देखिए क्या करना होगा हमें, बिल्कुल वैसे ही जो हमने काम पीछे किया है बिल्कुल वैसा ही काम यहाँ पर करना है। तो इसको घातांक के रूप में इंडेक्स फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, बेस हमारे पास में फोर रहेगा इंडेक्स फॉर्म में और इक्वल में जो वैल्यू है लॉग में वो पावर बनेगी, तो ये पावर हो गई और ये आ गया इक्वल में एम। तो एम की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी, देखिए क्या हो जाएगी, यहाँ पर हम फोर को एक बार ऐसा का ऐसा रहने देंगे और फिफ्टीन को हम लिखेंगे फिफ्टीन, वन पॉइंट फाइव को लिखेंगे फिफ्टीन अपॉन टेन और काटेंगे तो फाइव से काटेंगे, फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन होता है, फाइव इंटू टू टेन होता है और एम बराबर फोर होता है, टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर उसकी पावर तीन बटे दो हमारे पास में बन रही है। तो एम इक्वल्स टू यहाँ पर क्या हो जाएगा, एम इक्वल्स टू हो जाएगा, देखिए यहाँ पर दोनों टू की पावर है तो मल्टीप्लाई होंगी, मल्टीप्लाई होंगी तो टू से अपॉन में टू कैंसिल होगा तो टू की पावर थ्री बनेगी। तो एम की वैल्यू क्या आएगी, टू की पावर थ्री का मतलब है टू को तीन बार मल्टीप्लाई करना यानी कि एट। क्लियर है, तो एम बराबर हमारे पास में एट आएगा। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या कर रहा है, सिद्ध कीजिए log base four, log base two, log base two, log base three, eighty one equals to zero. तो यहाँ पर हम लेंगे लेफ्ट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास में है लॉग बेस फोर बड़ा कोष्टक, लॉग बेस टू मंझला कोष्टक, लॉग बेस टू और छोटा कोष्टक लॉग थ्री बेस एटी वन।
तो यहाँ पर बेस जो कोष्टक हैं ब्रैकेट है वो सारे हमने बंद कर दिए लेफ्ट हैंड साइड में। अब यहाँ पर प्रॉपर्टी लगेगी, देखिए पहले तो हम वैल्यू चेंज करेंगे कि log बेस फोर हमारे पास में है, बड़ा कोष्टक log बेस टू हमारे पास में है और मंझला कोष्टक log बेस टू हमारे पास में है। अंदर देखिए log three base eighty one है छोटे कोष्टक के अंदर, और यहाँ पर 81 जो होता है वो थ्री की पावर फोर होती है। अगर थ्री को हम चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास में 81 प्राप्त होगा। तीन तीन नौ नौ तीन सत्ताईस इक्यासी, तो 81 इक्यासी होता है। तो हम इसको लिख सकते हैं थ्री की पावर फोर। थ्री की पावर लिखने फोर लिखने के बाद में हमें एक प्रॉपर्टी का पता होना चाहिए लॉग में। वो प्रॉपर्टी क्या होती है कि लॉग ए बेस ए की पावर एन आपको दी है तो एन यहाँ पर जो वैल्यू होती है वही हमारा आंसर होता है, इक्वल में एन होता है। और ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ सेम बेस पे, और ए की पावर एन यहाँ पर वैल्यू जो है वो यहाँ पर एन ही होगी इसकी वैल्यू। तो यहाँ पर फोर ही मान आएगा तो ये तो हट जाएगा। और वैसे भी हमें पता है कि यहाँ पर अगर कोई और संख्या होती तो फोर आता आगे, क्लियर है। थ्री की जगह अगर यहाँ पर कोई और संख्या होती तो फोर आगे आता। जैसे log ए बेस बी की पावर एन होता तो एन मल्टीप्लाई में होता और log ए बेस बी बनता। पता ही आप लोगों को, log ए बेस बी की पावर एन अगर होता तो n into log a base b ये वैल्यू बनते। तो यहाँ पर देखिए फोर आगे आएगा और ये वैल्यू हमें पता ही है कि log ए बेस ए, अगर बी ए की जगह बी की जगह हम ए लें तो log ए बेस ए की पावर एन बनेगा और n into log a base a बनेगा, और ए बेस ए की वैल्यू वन होती है इसलिए हट जाता है और वैल्यू क्या आती है, एन ही आती है। तो यहाँ पर फोर आगे आएगा और वो वैल्यू हमारे पास में फोर ही होगी। तो log base four, log base two, मंझला कोष्टक log बेस टू, और यहाँ पर ये वैल्यू फोर जो है वो यहाँ पर log के साथ में आ जाएगी। क्लियर है। और मंझला कोष्टक बंद, बड़ा कोष्टक बंद। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए फोर जो वो टू का स्क्वायर होता है तो log four base log two base, और ये हो गया मंझला कोष्टक log टू बेस टू का स्क्वायर, तो टू आगे आएगा और log टू बेस टू की वैल्यू वन हो जाएगी। यूँ समझ लीजिए इसको। तो log four base log two base और मंझला कोष्टक टू आया, ये जो पावर में टू है वो यहाँ पर log से मल्टीप्लाई हो जाएगा और log टू बेस टू की वैल्यू वन हो जाएगी। क्लियर है। तो यहाँ पर log टू बेस टू बचेगा उसकी वैल्यू वन हो जाएगी। ये तो आपको पता ही है सेम बेस पे वैल्यू जो है वन होती है। तो log four base log two base, तो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी तो बचेगा क्या, टू बचेगा, वो इस log के साथ में आएगा और बड़ा कोष्टक बंद। और log फोर बेस हमारे पास में है, टू बेस टू की वैल्यू क्या होती है, सेम बेस पे वैल्यू वन होती है, तो ये वैल्यू होगी वन। तो log फोर बेस वन की वैल्यू क्या होगी हमें पता है, log में वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, और जीरो हमारे पास में क्या है, राइट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड से हम चले थे और राइट हैंड साइड हमारे पास में आ गई, तो ये हो गया प्रूफ, इतनी सिद्धम। क्लियर है। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से आप वीडियो देखते रहें। अगले वीडियो में हम 9.2 एक्सरसाइज का कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करके आप नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन लेते रहें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इतना काम जरूर करें। Thank you so much. पीछे की वीडियो नहीं देखे तो ऊपर आगे स्थान पर क्लिक करके। Thank you.